इलाइची के खेत में काम करने वाली मजदूर ने पहले प्रयास में पास किया केरल पियस्सी और इनकी इसकड़ी महनत और लगन और इनके संघर्ष के लिए एक लाइक तो बनता ही है कुद्रत ने इनसान को हर विपत्ती का सामना करने लाइक बनाया है मुसीवते चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो इनसान के आत्मविश्वास महनत और लगन के आगे घुटने टेगी देती है प्रतियोगिता परिक्षाओं की हमारे देश में अलग एहमियत है नाम और रुत्वे का प्रतीक बन चुकी सरकारी नौकरी निकालना आसान नहीं है सीटे कम होती है और फॉम भरने वाले लाखों करोडों ऐसी ही ये घटना सामने आई है जिसमें इस मजदूर लड़की ने काफी कश्ट सह कर भी सफलता हासिल की है ये घटना केरल की है 28 परशी है सेलवा कुमारी ने पहले ही अटेम्ट में केरल पीसी की परिक्षा पास कर ली है सेलवा कुमारी की मा इलाइंची के खेत में काम करती थी और सेलवा कुमारी ने भी इलाइंची के खेतों में काम करते हुए ये करिश्मा कर देखा है केरल के वंडी परियर के छोट्टू उपारा गाउं की सिल्वा कुमारी की मा ने उसे अकेले बढ़ा किया सिल्वा कुमारी के पिता मा बेटी को अकेले छोड़ कर चले गए सिल्वा कुमारी की दो छोटी बेने थी और मा के लिए तीनों को अकेले संभालना संभाव नहीं था मा की मदद करने के लिए सिल्वा कुमारी भी इलाइंची के खेतों में काम करने लगी सिल्वा कुमारी अपनी मा और दादी के साथ एक कमरे के माकान में रहती है और इतनी मुसीबतों के बावजूद उन्होंने पढ़ाई नहीं चोड़ी, सिल्वा कुमारी ने Government Women's College तिरुवननत्पुरम से Maths में Graduation किया, उसने M-Phil में टॉप किया, सिल्वा कुमारी मलयालम में बात नहीं कर पाती थी, कॉलेज और क्लास में इस वज़े से उसका मज़ा सरकारी नौकरी पाने का सपना देखने वाली इस मेहनती लड़की को इस से फरक नहीं पड़ा, तो इस मेहनती और संघर शील लड़की के बारे में आपकी क्या राय है, नीचा में कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताइए, और इस वीडियो को फेस्बूक और वाटसप पर जादा से जादा शेयर करेंगे